Hey guys welcome back to my channel and आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pubg 2 के बारे में। तो गाइस यहाँ पे pubg 2 की जो है रिविलेशन हो गई है। मोबाइल डिवाइसेस के लिए मैं बता दूं कि PUBG का जो सेकंड पार्ट है वो है PUBG new state and इसी तरीके के PUBG UNIVERSE में और भी सारे एक्सपेंशन जो है हमको देखने को मिलने वाले हैं। कौन कौन से वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं PUBG new state के बारे में। तो PUBG new state जो है 2050 में सेट एक upcoming PUBG का सीक्वल है, कह लो एक्सपेंशन है इसको। एंड ये गेम जो है काफ़ी फ्यूचरिस्टिक सेटअप किया गया है इस बार का। एंड गेम के अंदर जो नया मैप, जो फर्स्ट मैप हमें यहाँ पे ट्रेलर में दिखाया है वो है ट्रॉय। तो ट्रॉय मैप जो है इनिशियली देखने में लग, ऐसा लगता है कि लाइक इरेंगल का जो है अपडेटेड वर्जन है, थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन इरेंगल के मैप में किया गया है। एंड उसके बाद जो है काफ़ी नई नई चीज़ें उसके अंदर ऐड की गई हैं, लाइक फ्यूचरिस्टिक कार्स वगैरह इसके अंदर ऐड किए गए हैं, यूएजी थोड़ी सी you know armoured लग रही है देखने में। तो ऐसे काफ़ी सारी कूल चीज़ें जो हमें देखने को मिल रही है। जो सेटअप किया गया है फ्यूचरिस्टिक वो काफ़ी ज़्यादा कूल लग रहा है, बट इतना भी ज़्यादा ओवर फ्यूचरिस्टिक नहीं लग रहा जिससे जो है PUBG वाली फील ही खत्म हो जाए। ओरिजिनल PUBG की एक खासियत थी कि वो काफ़ी ज़्यादा ग्राउंडेड गेम था, बहुत ही ज़्यादा क्लीन गेम था कह लो, जिसके अंदर कोई भी एक्स्ट्रा फ्यूचरिस्टिक स्टफ नहीं थे, जैसे कि ड्रोन, शील्ड वगैरह, ऐसे जो स्पेशल पावर्स कह लेते हैं या स्पेशल एबिलिटी कहते हैं, तो वो सारी चीज़ें नहीं थी। इसीलिए PUBG का जो गेम था, जो रॉ गेम था, इसीलिए लोग उसको पसंद करते थे। अगर आप PUBG चाइनीज़ वर्जन खेलोगे तो उसके अंदर काफ़ी ऐसी सारी चीज़ें पहले भी हमने देख रखी है। अगर किसी ने खेला तो आप लोगों को मालूम होगा कि PUBG ने ये सारी चीज़ें बहुत पहले इंप्लीमेंट कर दी है, बट अब ये जो है ग्लोबल लेवल पे आने वाला है। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे देख करके बहुत ही मिक्स सी फीलिंग है मेरी, बिकॉज मेरे को रॉ गेम प्ले ज़्यादा अच्छा लगता है PUBG का, जिसमें स्पेशल एबिलिटी वाली चीज़ें नहीं होती है, like drone stuff, hacking stuff, या फिर आपके पास कुछ एक्स्ट्रा पावर्स आ जाए जैसे कि शील्ड वील्ड वगैरह। तो ये सारी चीज़ें मेरे को उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती, ये अपना अपना प्रेफरेंस हो सकता है सबका। मुझे रॉ गेम प्ले ज़्यादा अच्छा लगता है PUBG का। तो ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे नए वाले गेम पे जो है अपडेट की गई है। बट अच्छी बात यह है कि जो गेम साउंड्स वगैरह है वो पुरानी है, तो आप जब कभी भी सुनोगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा एग्जैक्टली कौन से गन की साउंड है ये। And which is really cool कि डेवलपर ने वो सारी चीज़ें रखी हैं। ओवरऑल जो यहाँ पे इनिशियली हमने ट्रेलर में गेम प्ले देखा है, वो ट्रेलर में गेम प्ले देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि ओरिजिनल PUBG है जो कि PUBG मोबाइल है, उससे ज़्यादा डिफरेंस हमें देखने को नहीं मिल रहा है in terms of graphical settings में कहूँ या in terms of game play, because सब कुछ सेम लग रहा है। जो ग्राफिकल इंप्रूवमेंट थोड़ी बहुत सी है, बट स्टिल वो काफ़ी हद तक ओरिजिनल से काफ़ी मिलता जुलता है, या यूँ कहूँ चाइनीज़ वाले वर्जन से काफ़ी मिलता जुलता है। यूआई में भी कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं देखने को मिल रहे हैं। जो PUBG पीसी वाली स्किन्स जो है हमें यहाँ पे देखने को मिल रही हैं, हेलमेट वगैरह में थोड़े बहुत स्किन्स में चेंजेस आए हैं, अदरवाइज ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिला है चेंजेस की एकदम ही वाव फैक्टर की ओ माय गॉड क्या बना दिया, तो वो ऐसा कुछ नहीं है। सेटिंग ही चेंज हुई है, मैप वगैरह चेंज हुए हैं, ओवरऑल थोड़ा सा लुक वगैरह चेंज हुआ है। अदरवाइज जो पूरी फील है वो PUBG की ओरिजिनल वाली फील जो है यहाँ पे डेवलपर्स ने मेंटेन रखी है, जो कि अच्छी चीज़ है, because it's a PUBG sequel. तो आप इसको ज़्यादा अपग्रेड करेंगे तो बहुत ही अजीब सा लगने लग जाएगा, तो हमें वो रॉ फीलिंग रखनी पड़ेगी गेम के अंदर।
तो वो एक डेवलपर ने जो है वो अच्छा काम किया है यहाँ पे मैं कहूँगा। गेम के व्हीकल्स को भी जो है यहाँ पे अपग्रेड किया गया है। बगी है यहाँ पे हमारे पास कार है हमारी एंड हमारा आर्मर्ड यूएजी कह लो उसको। एंड इस बार का जो यूएजी है, जो व्हीकल मैकेनिक्स में कहूँ कि वो थोड़ा सा अपग्रेड किया है। यहाँ पे ब्रेकेबल you know UAZ दिखाई गई है ट्रेलर के अंदर, वो देख कर काफ़ी अच्छा लगा। जो डोर का शील्ड बना करके जो डोर टूट रहे थे वो काफ़ी अच्छा लग रहा था देखने में कि अब जो है थोड़ा सा लेवल जो है अपग्रेड किया है यहाँ पे नेक्स्ट वाले वर्जन में। बात करी जाए जो रेड जोन था, रेड जोन में लिटरली बॉम्ब्स गिरते हुए दिख रहे हैं एंड पहले वाले में ऐसा कुछ नहीं था, मैजिकली कुछ भी फट रहा होता था एंड वो वाली चीज़ जो है हमें चाहिए थी एंड वो वाली चीज़ जो है हमें इस सेकंड वाले पार्ट में देखने को मिल रही है प्रॉपरली। बात करें यहाँ पे वेपन्स की, तो वेपन्स को भी यहाँ पे जो है अपग्रेड किया गया है। थोड़े से फ्यूचरिस्टिक वेपन्स यहाँ पे दिए गए हैं, स्कोप वगैरह यहाँ पे चेंजेस हमें देखने को मिल रहे हैं एंड किस किस टाइप की और चीज़ें हैं वो तो हमें एक्चुअल गेम आने के बाद ही पता चलेगा। ट्रेलर से फिलहाल इतना सब कुछ पता चल रहा है कि काफ़ी सारे यहाँ you know minor and major improvement जो है गेम के अंदर किए गए हैं। एंड ये जो ट्रॉय का पूरा मैप दिखाया गया है इसको मैं इरेंगल 2.0 ही समझ रहा हूँ, एक टाइप से समझ लो, क्योंकि ये मेरे को इरेंगल का ही 2051 वाला वर्जन देखने में लग रहा है एंड ये जो है फ़ैन फेवरेट मैप हो सकता है आने वाले टाइम में जब कभी भी ये गेम रिलीज होगा। तो ये वो सारी चीज़ें जो है मैंने नोटिस करी हैं PUBG new state के बारे में। एंड अब बात करते हैं इस गेम के रिलीज एंड अवेलेबिलिटी की। तो फिलहाल ये गेम जो है प्री ऑर्डर के लिए अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वैसे कोई फ़ायदा तो है नहीं उसका, बिकॉज ये गेम जो है लॉन्च के टाइम पे हमारे इंडिया, चाइना एंड वियतनाम में रिलीज़ नहीं होने वाला है। तो बेसिकली कोई फ़ायदा नहीं है। हमारे इंडियन गवर्नमेंट ने पुराने वाले PUBG को बैन कर दिया था सिक्योरिटी रीज़न को लेकर के एंड नया वाला जो गेम है वो क्राफ्टॉन कंपनी ने इन हाउस बनाया है, किसी की भी एक्सटर्नल हेल्प वगैरह नहीं ली है। तो टेंसेंट का इस गेम में कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, पबजी स्टूडियो ने खुद इस गेम को डेवलप किया है। तो इस गेम के चांसेस हैं कि ये गेम रिलीज हो सकता है हमारे इंडिया में, नॉट now because already अभी बातें चल रही हैं पुराने वाले PUBG को इंडिया में रिलीज करने की एंड नया वाला गेम जब आ गया है तो मे बी ये हो सकता है कि पुराने वाले PUBG को हमारे इंडियन मार्केट में रिप्लेस कर दे, बट अभी फिलहाल कुछ भी नहीं कहा जा सकता बिकॉज कंट्री जब तक अप्रूव नहीं करेगी किसी गेम को तब तक वो गेम लॉन्च नहीं होने वाला, खास करके PUBG जैसा गेम। सो PUBG का इंडिया में जो है बहुत बड़ा यूज़र बेस है, अराउंड 50 मिलियन से भी ऊपर यूज़र बेस उन्होंने खोया है बैन के चक्कर में। चाइना में भी सेम यही कंडीशन है, वहाँ पे भी जो है गवर्नमेंट अप्रूवल चाहिए गेम को रिलीज़ करने के लिए। तो ये गेम जो है वर्ल्ड वाइड रिलीज तो हो रहा है एक्सेप्ट हमारे इंडिया, चाइना एंड वियतनाम को छोड़ करके। तो मैं इसमें ज़्यादा सरप्राइज नहीं हूँ कि इंडिया में क्यों रिलीज़ नहीं हो रहा है, बिकॉज मोबाइल गेम्स जो हैं वो नॉर्मली सॉफ्ट लॉन्च होते हैं स्टार्टिंग में, पहले इंडोनेशिया, थाईलैंड जैसी कंट्री में ज़्यादातर टाइम लॉन्च होते हैं, तो मेरे लिए कोई सरप्राइज बात नहीं है। आ, पहले वहाँ पे लॉन्च होंगे, वहाँ पे टेस्ट वगैरह होंगे, उसके बाद फिर हमारे इंडिया में आएंगे। ये होता है मोबाइल गेम्स के साथ खास करके। तो अगर इंडिया इंक्लूडेड नहीं है तो it's not an big issue, maybe शायद वो लोग बाद में लॉन्च करें बिकॉज मोबाइल गेम्स में हमेशा इंडिया में थोड़ा लेट आता है गेम। बात करते हैं अब PUBG UNIVERSE में अपकमिंग गेम के बारे में। PUBG मोबाइल का जो नया वाला वर्जन है या जो नेक्स्ट पार्ट है वो हमने मोबाइल वर्जन के लिए देख लिया है। अब बात करते हैं इसके पीसी वाले की, बिकॉज यहाँ पे जो है PUBG स्टूडियो के अंदर दो गेम की डेवलपमेंट यहाँ पे चल रही थी, वो थी PUBG 2.0 की जो कि न्यू स्टेट जो रिवील हो चुका है। अब PUBG PC का second version PUBG PC 2 भी यहाँ पे बात चल रही थी कि उसकी भी डेवलपमेंट चल रही है, बट वो गेम फिलहाल हमको 2022 तक शायद देखने को ना मिले या फिर उसकी अनाउंसमेंट जो है हमें साल के एंड में देखने को मिल सकती है।
फिलहाल इसके बारे में कहना ज़रा मुश्किल है बिकॉज अभी जो है यहाँ पे पीजीआई चल रहा है, PUBG ग्लोबल इन्विटेशनल, एंड इस इवेंट के बीच में हो सकता है शायद वो रिवील करे या इसके एंड में रिवील करे, नॉट श्योर। बट एक बात तो कंफर्म है कि PUBG PC 2 की यहाँ पे डेवलपमेंट चल रही है। जो PUBG mobile 2 बनाया है वो PUBG PC के ही डेवलपर्स ने डेवलप किया है, जो PUBG Lite के डेवलपर्स थे उन्हीं डेवलपर्स ने जो है इस गेम को डेवलप किया है। तो pubg 2 में जो है काफ़ी सारी चीज़ें जो है अपग्रेड होने वाली थी। एंड अगर आपने ट्रेलर देखा होगा न्यू स्टेट का तो उसमें काफ़ी ऐसे मोमेंट्स थे जहाँ पे हमें ऐसा लग रहा था कि ये पीसी का गेम प्ले है एंड ये मोबाइल का गेम प्ले है, बिकॉज हम डिफ्रेंशिएट कर पा रहे थे क्योंकि एक्चुअल गेम भी उसके अंदर डाला था। बट डेफिनेटली वो जो है पूरा का पूरा मोबाइल के लिए है। आ, हो सकता है वो एनिमेटेड ट्रेलर हो कंफ्यूज करने के लिए, बिकॉज हमने PUBG मोबाइल के पहले भी ऐसे ट्रेलर्स देखे हैं, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, वो टोटली मोबाइल का ही गेम है। जो PUBG PC वाला गेम होगा वो मेरे ख्याल से अलग होने वाला है, वो थोड़ा अलग रहेगा, मे बी फ्यूचरिस्टिक नहीं हो, बिकॉज PUBG की टीम को मालूम है कि PUBG के प्लेयर्स को क्या पसंद है। तो ये चीज़ें हमें आने के बाद ही पता चलेगी। बट फिलहाल 2022 तक इस गेम का कोई हमें शायद अनाउंसमेंट देखने को ना मिले, और अगर मिलना होगा तो हमें PGI में देखने को मिलेगा, नहीं तो एंड में देखने को मिलेगा इस साल के। बात करते हैं एक और PUBG UNIVERSE में आने वाले गेम की, वो है callisto protocal. callisto protocol जो है वो PUBG UNIVERSE में ही सेट किया गया है, लेकिन ये फ्यूचर में सेट किया गया है। इस गेम की कहानी जो है 2320 में जो है एक प्रिजन कॉलोनी में जो है सेट सेट की गई है। ये एक हॉरर बेस्ड गेम है जो कि PUBG की ही कंपनी इसको बना रही है। डेड स्पेस से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड गेम है, डेड स्पेस के ही क्रिएटर्स को बना रहे हैं। इसका फिलहाल एक छोटा सा टीजर जो है वो आया हुआ है, वो आप देख सकते हो। देखने में बिल्कुल नहीं लगेगा कि ये PUBG UNIVERSE का सेटअप किया गया है, बिकॉज हमने ज़्यादा कुछ देखा नहीं है टीजर के अंदर। तो इसका एक प्रॉपर गेम प्ले जब आएगा तो हमें देखने को मिल सकता है, शायद PUBG का कुछ रेफरेंस वगैरह हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये PUBG UNIVERSE में ही सेट किया गया है, तो ऑब्वियसली कुछ ना कुछ होने वाला है कनेक्शन इसका। और मैं बता दूं कि ये गेम जो है एक third person survivor horror game होने वाला है। तो PUBG UNIVERSE के अंदर सर्वाइवर हॉरर बहुत ही कमाल का लग रहा है एंड callisto protocal से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं बिकॉज ये डेड स्पेस के क्रिएटर की तरफ से आ रहा है। जो अगली गेम PUBG के साइड से आने वाली है उस गेम का नाम है thunder tier one और ये गेम जो है एक top down strategical shooter game है। आप देख सकते हो ऑन स्क्रीन इसका ट्रेलर एंड आप काफ़ी ज़्यादा रिलेट कर पाओगे क्योंकि इसके अंदर जो है PUBG के काफ़ी सारे एलिमेंट्स जो है इस गेम के अंदर डाले गए हैं। ये गेम जो है फिलहाल हमारे स्टीम पे अवेलेबल है, बट डाउनलोड के लिए नहीं बिकॉज रिलीज नहीं हुआ है। इस गेम को डिजाइन किया गया है PUBG UNIVERSE के टाइम पीरियड के अंदर ही एंड ये गेम जो है सबके लिए नहीं है, जिन लोगों को टॉप डाउन शूटर गेम पर खेलना पसंद है ये गेम सिर्फ उन लोगों के लिए है। एंड अच्छी बात यह है कि यहाँ पे जो है PUBG एक्सपैंड हो रहा है धीरे धीरे, अलग अलग जॉनरे में घुस रहा है, लाइक सर्वाइवर हॉरर में घुस गया है and top down shooter game में भी घुसा हुआ है। एंड जो अगली टाइटल आने वाली है, जो नेक्स्ट एक और टाइटल है जिसकी ई थ्री में अनाउंसमेंट हुई थी, वो एक सर्वाइवल गेम थी, बट उस गेम के बारे में लिटरली हमें कुछ आइडिया नहीं है कि वो क्या गेम था। बहुत ही छोटा सा टीजर जो था कंपनी ने रिवील किया था एंड ये आप ऑन स्क्रीन देख सकते हो। तो इसको देख के ऐसा लग रहा था कि शायद ये एक वीआर गेम हो सकता है या फिर एक फर्स्ट पर्सन सर्वाइवल गेम हो सकता है। जिस हिसाब से ग्राफिक क्वालिटी थी, जिस हिसाब से you know detailing थी, उस हिसाब से लग रहा था कि फर्स्ट पर्सन गेम होने वाला है। बट उस गेम के बारे में भी हमें बाद में पता चलेगा। और उस गेम का नाम था प्रोलॉग, जो कि PUBG UNIVERSE में ही सेट है एंड प्लेयर अननोन बैटल ग्राउंड की स्टूडियो ने जो है इस गेम को बनाया है। तो ये गेम भी जो है हमको आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा। फिलहाल इसके बारे में भी हमारे पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, काफ़ी छोटा सा टीजर जो है हमारे हमारे को दिखाया गया था एंड हम इसके बारे में वेट कर रहे हैं कि क्या मिस्ट्री है इस गेम की, वो रिवील हो, क्या स्टोरी वगैरह है, क्या गेम प्ले वगैरह है, तो वो सारी चीज़ें जो हमें आने वाले टाइम में पता चलेगी। तो गाइज़ यहाँ पे देख सकते हो कि PUBG का जो यूनिवर्स है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपैंड हो रहा है multiple genres and multiple games के अंदर। तो हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि लाइक फ्यूचर में हमें PUBG की साइड से जो बहुत ही तगड़े तगड़े गेम यहाँ पे देखने को मिलेंगे। PUBG mobile 2 के यहाँ पे स्टार्ट हुई है, अभी PUBG PC 2 भी जो है हमें आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो है आपको आने वाले टाइम में PUBG IP से जो है काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेगी। मे बी हमें यहाँ पे मूवीज़ वगैरह भी देखने को मिल सकती है। तो ये सारी चीज़ें हैं PUBG को लेकर के। एंड अगर आप PUBG के फ़ैन हो तो आप लोग मुझे बताना कि आप लोगों को ये आज की वीडियो कैसी लगी एंड आप PUBG के साइड से और क्या देखना चाह रहे हो। जो न्यू स्टेट गेम यहाँ पे भी रिवील किया गया है उसके बारे में क्या अच्छा लग रहा है, क्या बुरा लग रहा है, आ, क्या आपकी एक्सपेक्टेशन के मुताबिक जो है गेम आ रहा है नहीं आ रहा है। वेल, हमारे इंडियंस के पास तो ये गेम नहीं आएगा तो हम तो बस कोने में बैठ करके रो सकते हैं लिटरली। <laughs> बट खैर कोई बात नहीं, आने वाले टाइम में शायद हमें ये गेम देखने को मिल जाए बिकॉज इस गेम का कोई भी कनेक्शन नहीं है चाइना से। सो, देखते हैं क्या हमारी गवर्नमेंट अप्रूव करती है या नहीं करती है, तो आने वाले टाइम में ही पता चलेगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक करो, शेयर करो एंड तब तक के लिए गाइस मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.